नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में अपराधी बेकाबू हो गए हैं, बेलगाम हो गए हैं। जी हाँ, हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जिस तरीके से आए दिन नई नई आपराधिक घटनाओं को उनकी तरफ से अंजाम दिया जाता है, इस बात को कहने में कोई दो राय नहीं। पहले तो आम लोग, लेकिन अब तो खास लोग भी इसके जद में आ रहे हैं। जी हाँ, खबर सामने आई है Banka के कटोरिया विधानसभा क्षेत्र से, जहां आरजेडी के पूर्व विधायक के बेटे पप्पू yadav को अपराधियों ने गोली मार दी है। हालांकि अभी उन्हें गंभीर चोट लगी है, जिसकी वजह से अस्पताल रेफर किया गया है, लेकिन अपराधियों का मनोबल और तांडव लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इससे संबंधित और क्या कुछ जानकारी हमारे पास है, आपको बताते हैं। Banka की कटोरिया विधानसभा के पूर्व आरजेडी विधायक भोलाyadav के बेटे को अपराधियों ने गोली मारी और गंभीर हालत में उन्हें भागलपुर के रेफ, अस्पताल रेफर किया गया। रात के लगभग 9 बजे के आसपास की ये घटना है। जिले में बेखौफ अपराधियों का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा। ताजा मामला कटोरिया विधानसभा क्षेत्र का है, जहां आरजेडी के पूर्व विधायक भोलाyadav के बेटे पप्पू yadav को अपराधियों ने गोली मार दी और फरार हो निकले। मामले में पूर्व विधायक पुत्र बुरी तरह जख्मी हो गए हैं। गोली पप्पू yadav के कमर में लगी। जानकारी के मुताबिक पप्पू yadav मुखिया के संभावित उम्मीदवार हैं। पिछली बार भी मुखिया पद से चुनाव लड़े, लेकिन हार गए थे। वहीं घायल पप्पू के इलाज के लिए बौसी अस्पताल लाया गया है, जहां प्राथमिक उपचार कर भागलपुर मामगंज रेफर कर दिया गया। घटना बौसी थाना क्षेत्र के पूर्व विधायक के बेटे पप्पू yadav अपने घर कुशवाहा से बौसी बाजार स्थित घर आ रहे थे। रास्ते में घात लगाए अपराधियों ने उन्हें गोली मार दी। दूसरी ओर इस गोलीकांड के बाद समर्थक आक्रोशित हो उठे। समर्थकों द्वारा रात में ही बौसी चौक पर जमा घंटों टायर जलाकर प्रदर्शन किया गया। आरोपी को गिरफ्तार करने की मांग को लेकर घंटों बाद पुलिस को समझाने के बाद जाम हटाना पड़ा। Banka से चंद्रशेखर कुमार भगत की खास रिपोर्ट। तो bihar में अपराधियों का तांडव लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हर ओर नई नई आपराधिक घटनाओं को अंजाम दिया जाता है। bihar के अलग अलग जिलों से इस तरह की आपराधिक घटनाओं की खबर हर रोज सामने आती है, लेकिन इन सब के बीच अब तो आम से लेकर खास लोग भी अपराधियों के मनोबल से बच नहीं पा रहे। इस तरह से आरजेडी के पूर्व विधायक के बेटे पप्पू yadav को गोली मार दी जाती है। हालांकि इस वक्त उन्हें गंभीर अवस्था उनकी बताई जा रही है, अस्पताल रेफर किया गया है, लेकिन जो अपराधियों का मनोबल है वो बढ़ता हुआ ही दिखाई दे रहा है। इस पूरे मसले को लेकर फिलहाल प्रशासनिक कार्रवाई आगे बढ़ रही है। जांच की जाएगी। लेकिन जो तस्वीर सामने आई है, जो अपराधियों का मनोबल बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, ऐसे में अगर विपक्ष की बात करें तो लगातार उनकी तरफ से इस बात को लेकर आवाज बुलंद की जाती है कि bihar में अपराधियों का तांडव चरम पर है, लगातार आपराधिक घटनाएं बढ़ती ही जा रही है। अब ऐसे में bihar सरकार अपने कामों को करने में पूरी तरह से नाकाम साबित हो रही है। पुलिस का खौफ, पुलिस का डर अपराधियों में से बिल्कुल खत्म सा हो गया है। लेकिन इन सब के बीच आरजेडी के पूर्व विधायक भोला यादव के पुत्र पप्पू यादव को अपराधियों ने गोली मार दी है। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।